शनी के बाद गुरू भी हुए अस्त 11 फर्वरी तक ग्रहों की अस्तस्ति 12 राश्यों को क्या कुछ दे कर जाएगी देखे सिर्फ धर्म ज्यान बद हैं नमस्कार धर्म अनके दर्शकों का फिर्सषागत है हमिश्य की थरे मैं हूं साथ कवीतर आ शुषस मौन सक्षा स्वेट जाने-वारी जूति च्रशकार 一 gente निवाद कवीतर हो धर्म जानके सबी दर्शकों। बहुत बहुत नमस्कार और समय हरिदोर में और आपके लिए अगले महा का राशी फल यानि फरवरी मास का राशी फल भी लेके आएंगे और ग्रहों की बदलती चाल आपकी राशी उपर क्या प्रवाव डालने वाली है ग्रहों के राशी परिवरतन उसके बारे में भी आपको जानकारी देंगे बेकोल लेकिन आईए सबसे पहले आज हम बात करेंगे ग्रहों का अस्थोना आपकी जिंदगी में क्या खलबली मचा सकता है जी हां बात करें तो इस साथ जन्वरी को सबसे पहले शनी अस्थोए फिर उसके बाद 17 जन्वरी को गुरू अस्थोचुके हैं अब जो की मकर जिसका प्रभाव 11 फरवरी तक रहेगा ऐसे में 11 फरवरी तक कि इन राश्ची वाले लोगों को थोड़ा से समल करहना पढ़ सकता है इसे को लेकर आज हम जानेंगे महिंजी से लेकिन सबसे पहले में जाना चाहते हूं कि जोतिश शास्त्र में आखिर कोई ग्रह कैसे अस् है जिके जब भी कोई ग्रह सूरी के नजदीक आ जाता है तो और इसकी अब अस्पञां मतलब क्या होता है डएकि अस्त ग्रह का मतलब होता है कि किभा 시내 का कमी के बाद समय कित्र आस्त हो जाता है चाहे वह चंडरमाही क्यों ना हो चाहे आपका कोई भी रहा हो के तुको छोड़ कर वह तो जय से आपने बताया कि इस समय गुरू भी आस्त है और शनी भी आस्त है लेकि अस्त ग्रह को इस तरह सा मान लिजिए अगर पोई आपके कुड़ी में योग कारक हो और वो ग्रह सूरी के दुवारा अस्ट हो जाए तो उसकी पावर वीक हो जाती है, यह उसी तरह की से हम मान सकते हैं, जैसे कोई एक स्वस्थ व्यक्ति है तो अपने काम को बेहतर तरीके से अंजाम दे सकता है, लेकिन कोई व्यक्ति अगर बीमार पड़ जाए, उसका स्वस् निशानियां प्यादा करते हैं, यानि कि उनकी ताकत कमजोर हो जाती है, उनका फल देने का जो शुब फल देने का जो कारी होता है, वो सूरिय के द्वारा अस्थ होने के कारण धीमा पड़ जाता है, तो यह अस्थ ग्रहों का परभाव होता है, लेकिन एक बार फिर भी आ अंतरदशा में बड़ी सफलता अरजित करी है, तो यह बात तो कहना बिल्कुल गलत है कि अस्थ ग्रह अगर आपका बैठा है, और तो वो आपको जीवन में कुछ नहीं देने वाला है, तो ऐसा तो बिल्कुल भी मेरी कम से कम जो रिसर्च है, वो कहती कि ऐसा नहीं होता है अस्थ ग्रह भी आपको शुपफल दे सकते हैं, अगर वो बहुत अच्छी सिति में कुंडली में बैठ गए हो या शुप ग्रहों के साथ भी योग बना कर बैठें, तो अस्थ ग्रह को भी मजबूत करके उससे शुपफल लिया जा सकता है चलिए हम महिंग जी से यह जानते हैं कि सूर्य और माफ कीजे श्यानी और गुरू के अस्थ होने से आखिकार किन लोगों पर या फिर किन राश्य वाले जातकों पर इसका शुब और अशुब परेनाम पढ़ने वाला और अगर बात कर लेते हैं सबसे पहले हम जो की मंगल परवरी तक हम कह सकते हैं कि डोनों करयास्त रहेंगे गुरू शनी इसके कारण जिनके लिए यह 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 योकारा कि उनको जारा परिशानी समय समस्या रहेगी तो मेश राश्य वालों को क्या करना पड़ेगा ठीक हमारा यह जो प्रेडिक्शन करने का मतलब है बाविश्य मेश राशी वालों के लिए समय काफी अच्छा है सब कुछ बढ़िया चलेगा लेकिन इस समय अस्त ग्रह के कारण क्या कुछ परिशानी आएगी वह आपको बताएंगे और क्या चीज आपको नहीं करनी है देखिए मेश राशी वालों को इस समय काम कारोबार में कारे सकती है व्यर्थ की भाग दोड़ो सकती है करोद की अधिक्ता के कारण कहीं ना कहीं आपको मान सम्मार में कमी भी हो सकती है छोटे मोटे वार विवार कारे सल पर या घर पर हो सकते हैं तो थोड़ा सभल कर चलेंगे तो बहतर रहेगा फिजूल खर्ची ना करें समय तो यह आपके लिए बहुत ही बहतर रहेगा ऐसे में पीली रंकी वस्तों का इस्तमाल करें हल्दी की गांट अपने पास रखें पीले वस्त धारन करें और यह हल्दी केसर का तेलक माथ्या चाती पर लगाएंगे तो मेश राशी वालों को कोई परिशानी नहीं आएगी जो अस्त का ध्यान देना चाहिए और धन के लेंदेन को लेकर थोड़ा सावधानी बरतनी चाहिए अन्यता कहीं नहीं समय धन हानी के वी आशंका नजार आ रही है तो आपके लिए बहतर है और यह भागेस्तान में गुरु अस्तों नहीं जा रहे हैं इनिक भागे को रोकेंगे बंत अगर चने की दाल या केले का दान करेंगे तो विशेश लाब मिलेगा ग्रहों के अस्तोंने से मिथु नाशी वालों पर कैसा प्रभाव पड़ेगा कि मितुनाशी वाले अपने करियर को लेके और खासकर नोकरी अव्यवस हैं बिलकुल लापरवाई ना करें इस समय लापरवाई बहुत महेंगी बढ़ सकती है पारिवारी जीवन पे ध्यान दें वाद विवास से आपको बचना चाहिए अगर नया मकान या वहान लेना चा बढ़ा भारी नुकसान आपको हो सकता है खर्च सो समझ कर करें भगवान शीव के अराधना करने से आपको कष्टों से मुक्ति मिलें करक राशी वालों के लिए करक राशी वालों को पार्टनर्शिप में इस समय धोकेवाजी हो सकती है अगर आप कोई नया व्यवस है शु द्यान रखें तो आपके लिए बैता रहेगा क्योंकि करक राशीया करक लगन में गुरु योग कारक हो जाते हैं तो ऐसे में अगर आपकी कुंडली में बरस्पति की स्थी बहुत शुग है तो आप उखराज धारन कर सकते हैं या पर पीले रंका इस्तिमाल करें पीला है अस्तोर के बिल्कुल के सिंग राशी वालों को वाद विवास से बचना चाहिए प्रॉपर्टी में अगर कोई टीलिंग समय कर रहे हैं तो वह रुक देनी चाहिए आन्यथा आपको इससे में नुकसान हो सकता है कोट कचैरी वाद विवास से इतना दूर रहेंगे आपक समय नहीं है 11 फरवरी तक कही समय है सावधानी से निकालेंगे तो बहुत आसानी से यह समय निकल जाएगा वेर्थ के वार विवाद और खर्च से आपको बचना चाहिए कर राशी को अस्तगर यह क्या कुछ देकर जा रहे हैं तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि रिष्टो इनको थोड़ा बचना चाहिए चंचलता पर नियंतर नखें वाद विवा से दूर रहें करियर में कोई बड़ा परिवरतन ना करें इसमें अगर आप नूकरी छोड़ेने की सोच रहे हैं तो इसमें टाल दीजिए इसमें बहुत अच्छा रहेगा संतान प्राप्ति की जो पिने वाले जो तुला राशी जातकों को थे उनके लिए इनके लिए चटे भाव का कारक यहां बरिस्वति बनते हैं और तिर्टेश भी हैं तो इनके लिए कहतने की तोला वालों के बरस्वति इतना शुब नहीं होते तो अस्त होगे तो और उनको सावधानी रहनी पड़ वो समय आपका अच्छा रहेगा वयपार में निवेश करने से अभी आपको बचना चाहिए तो आपके लिए ब्हेतर होगा लेकिन समाने धनलाब तुला राशी वालों को मिलेगा और इस समय कोई शुब कारिये ना करें तो आपके लिए बेतर रहेगा फीली वस्तुओं का द तो आपको बचना चाहिए संतान की सहत का भी ध्यान रखे और अत्यादिक खान-पान से आपको बचना चाहिए और विश्ची ग्राशी वाले शौर्ट एमपर होते हैं जल्दी गुस्णा आता है इस समय कुरोध के अधिकता भी बढ़ सकती है वड़ा सावधान रहे हैं प्र नुकसान निंदी भी सावीट हो सकती है तो इस तक आप ध्यान नखना है किसी भी तरह के वादविवाज से भी सब्यार नाचाहर, और पीली स्ब्स का दान करना आपके लिए भी बहुत शुब रहे का चाहिए उसमें पीले और इस्चेदारों के साथ मित्रों के साथ जीवन साथ के साथ वाद वीवाद टालें तो आपके लिए बहतर हुआ कोई जरूरी काम करने से पहले बड़ों की सला लें बड़ों का आश्रिवाद लें क्योंकि ब्रस्पती जो हैं गुरूदेव हैं कोई बड़े भुजरुगर पितार दाजी उनका श्रिवाद लें उनकी सला से चलेंगे तो इस समय आपके सभी कारिये बंते वे नजर आएंगे और इस समय उपाए क्या करना चाहिए देखिए आपको क्या इस समय बहतर रहेगा कि चने की डाल का दान करें और ब्रस्पती के बीज मंत्र करेंगे तो आ में आफ रहेगा रहे हो लम आपस्वामी चेहिए लगन का सवामी चेह लाखना स्वामी इस दिर्टा रहती है हॉटा परिषानिय टनावाँ थेसी दिर्टाल को सकता है जी transl praticamente सी और इस समय आपको क्या करना चाहिए व्यर्थ के वार्वास से बचेंगे तो आपके लिए बेतर रहेगा अगर आप इस समय कोई धन निवेश करना चाहरे हैं या यात्रा पे जाना चाहरें लंबी दूरी की आतरा पर तो उसको भी टाल दें कोई तो आपके लिए बहुत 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 रहेगा नीली चीजों का परियोग करना बहुत शुब रहेगा आपके लिए नीला कपड़ा नीला रुमाल अगर आप शारण करते हैं तो विशेश लाप मेंग जी हमारी जो आखरी राशी में नाशी के स्वामी भी खुद गुरुदे को मिले जुले परिणाम मिलेंगे किसी बड़े निवेश से बचना चाहिए और जीवन साती की सलाह से अगर आप चलेंगे इस समय तो बहुत ही आपको फायदा होगा और यह तरह इस तरह की जो निवेश है ग्यारा वारा फरवरी तक टाल दें तो आपके लिए भीतर होगा हम यह कहना चाहिएंगे सभी राश्यों के लिए थोड़ा सा सावधानी बरतनी की जुरूत है लेकिन कोई चिंता जनक बात नहीं है चले तो यह आज हमने मैंक्शमाजी से जाना है कि आखिरकार गुरू अशनी के अस्थ होने से 11 फरवरी तक किन राश्यों को थोड़ा से स संबंदेत कुछ भी सवाल है जवाब जो आप जानना चाहते हैं धर के वासु से संबंदेत कुछ पूछना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिख रहे इस वाट्स अप नंबर के जरिए आप मैंक्शरमाजी से सिधा संपक कर सकते हैं और दर्शोकों से गुजारिश है कि कई बा यह से सोड़ेंगे तो आपको रिपलाई एक से दो दिन के बाद जरूर मिलेगा चले इसे के साथ हम दोर को दीज़ाज़ नमस्कार कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो